हेलो प्यारे बच्चों, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा 10 के हिंदी पाठ्य पुस्तक स्पर्श भाग 2 का अध्याय 4 करने वाले हैं, जिसमें मैथिलीशरण गुप्त जी द्वारा लिखित एक कविता दी गई है। कविता का नाम है मनुष्यता। तो बच्चों, आज की वीडियो में हम मनुष्यता कविता के प्रश्न अभ्यास को करेंगे। यदि आपने कविता को अच्छे से नहीं पढ़ा है, नहीं समझा है, तो प्रश्न अभ्यास को करने में थोड़ी सी कठिनाई आएगी। तो बच्चों, सबसे पहले आप क्या करें कि जो वीडियो मनुष्यता कविता पर बना हुआ है उसे अवश्य देखें। लिंक आपको आई बटन में दे दिया जाएगा। हेलो प्यारे बच्चों, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज के इस वीडियो में बच्चों हम कक्षा 10 की हिंदी पाठ्य पुस्तक स्पर्श भाग 2 का अध्याय 4 करने वाले हैं, जिसमें मैथिलीशरण गुप्त जी द्वारा लिखित कविता मनुष्यता दी गई है। क्या दी गई है? मनुष्यता। और आज हम कविता मनुष्यता का प्रश्न अभ्यास करेंगे, क्योंकि मनुष्यता कविता को बहुत ही अच्छे से समझाया जा चुका है। यदि आपने अभी तक इसका वीडियो नहीं देखा है तो वीडियो को देख सकते हैं, लिंक आपको आई बटन में दे दिया जाएगा। तो सबसे पहले बच्चों, आप कविता को पढ़ें और अच्छे से समझें, उसके बाद ही प्रश्नों को करें। जब आप कविता को अच्छे से पढ़ेंगे और समझेंगे तभी जो प्रश्न है उसे अच्छे से समझ पाएंगे और उसका आंसर आप सही तरीके से लिख पाएंगे। अब देखिए, पहला प्रश्न आपके सामने है, कवि ने कैसी मृत्यु को सुमृत्यु कहा है? अब जितने भी जीवित प्राणी हैं उनके लिए मृत्यु क्या है? निश्चित है, यानी जितना भी जीवन है उसका मरण भी है। तो यहाँ पर कवि कैसी मृत्यु को सुमृत्यु कहते हैं? तो ऐसे व्यक्ति की मृत्यु जो स्वयं के लिए ना जी करके दूसरों के लिए जीता है, ऐसे व्यक्ति की मृत्यु क्या कहलाती है? सुमृत्यु। अब देखिए, यहाँ प्रश्न का उत्तर आप इस प्रकार से लिखें, प्रत्येक मनुष्य समय अनुसार मृत्यु को अवश्य प्राप्त होता है, क्योंकि जीवन नश्वर है, इसीलिए मृत्यु से डरना नहीं चाहिए, बल्कि जीवन में ऐसे कार्य करने चाहिए जिससे उसे बाद में भी याद रखा जाए, उसकी मृत्यु व्यर्थ न जाए। जो केवल अपने लिए जीते हैं वे व्यक्ति नहीं, पशु के समान हैं। जो मनुष्य सेवा, त्याग और बलिदान का जीवन जीते हैं और किसी महान कार्य की पूर्ति के लिए अपना जीवन समर्पित कर देते हैं, उनकी मृत्यु सुमृत्यु कहलाती है। अब उदाहरण के तौर पे बच्चों मैं आपको बताऊं कि भगत सिंह, ठीक है, वो आज हमारे बीच नहीं है, लेकिन उनकी यादें हमेशा से हमारे अंदर है।
कोई भी ऐसा कार्य जो उनके जैसा हो तो हम किसका नाम लेते हैं? भगत सिंह का नाम लेते हैं, हम गांधी जी को याद करते हैं, हम सुभाष चंद्र बोस को याद करते हैं। तो ऐसे लोगों की मृत्यु क्या कहलाती है? सुमृत्यु, जो स्वयं के लिए ना जी करके दूसरों के लिए जीते हैं, यानी जो स्वयं के लिए ना सोच करके दूसरों के लिए सोचते हैं, सबसे पहले दूसरों के लिए करते हैं, फिर स्वयं के लिए सोचते हैं। ठीक है, तो ये समझ गए होंगे आप। दूसरा प्रश्न है, उदार व्यक्ति की पहचान कैसे हो सकती है? आप कैसे कह सकते हैं कि कोई व्यक्ति उदार है? कैसे आपको पता चलता है? तो देखिए, वही व्यक्ति उदार होगा जिसके अंदर दया और परोपकार की भावना होगी, जो स्वयं से पहले जो स्वयं से पहले दूसरे के बारे में सोचता हो, ऐसा व्यक्ति क्या होगा? उदार होगा। ऐसा व्यक्ति परोपकारी होगा। इसका उत्तर आप लिखेंगे, उदार व्यक्ति परोपकारी होता है। वह अपना पूरा जीवन पुण्य व लोकहित कार्यों में बिता देता है, यानी स्वयं के लिए ना जी करके दूसरों के लिए जीता है। वह किसी से भेदभाव नहीं रखता और सबसे आत्मीय भाव रखता है। कवि और लेखक भी उनके गुणों की चर्चा अपने लेखों में करते हैं। वह निज स्वार्थों का त्याग कर जीवन का मोह भी नहीं रखता, अर्थात उदार व्यक्ति के मन, वचन, कर्म से संबंधित कार्य मानव मात्र की भलाई के लिए ही होता है। वह स्वयं हानि उठाकर दूसरों का हित करता है। प्रेम, भाईचारा और उदारता का भाव ही उसकी पहचान है। तो यहाँ पे बच्चों हम उदाहरण के तौर पे ले सकते हैं भगवान बुद्ध को। किसे ले सकते हैं? भगवान बुद्ध। भगवान बुद्ध ने लोगों की भलाई के लिए अपना सब कुछ समर्पित कर दिया था और मन, कर्म, वचन से किसमें जुट गए थे? लोगों की भलाई में। वैसे ही आप यहाँ पे गांधी जी का नाम भी लिख सकते हैं। गांधी जी, उन्होंने भी लोगों के लिए अपना सब कुछ समर्पित कर दिया। ठीक है बच्चों, यदि आपको कोई प्रश्न या सुझाव हो तो कमेंट में अवश्य लिखें। वीडियो पसंद आ रहा हो तो इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और बच्चों ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवि ने दधीची, कर्ण आदि महान व्यक्तियों का उदाहरण देकर मनुष्यता के लिए क्या संदेश दिया? तो देखिए यहाँ पे महर्षि दधीची जी का नाम उन्होंने लिया। क्यों लिया? दधीची जी ने अपना अस्थि यानी जो हड्डियों का ढांचा है, समूह है, उसे दान कर दिया था, अपने प्राणों को न्यौछावर कर दिया था। क्यों? क्यों दान किया था? तो इंद्रदेव को क्या चाहिए था? वज्र चाहिए था, और वो वज्र जो था वो बहुत ही आवश्यक था। तो पूरे समाज के कल्याण के लिए उन्होंने अपनी अस्थियों को दान कर दिया था वज्र बनाने के लिए। ठीक है बच्चों, और कर्ण ने क्या किया था? जो उसके पास सुरक्षा कवच था उसने उसे त्याग दिया था। क्यों त्यागा था? तो लोगों के कल्याण के लिए। तो देखिए इसका उत्तर हम इस प्रकार लिखेंगे। साथ ही आप कविता में रति देवी के बारे में भी पढ़ेंगे और राजा सीवी के बारे में भी। उत्तर कुछ इस प्रकार से लिखेंगे। कवि दधीची कर्ण और महान व्यक्तियों का उदाहरण देकर त्याग और बलिदान का संदेश देता है। कवि क्या कर रहा है? दधीची, कर्ण आदि महान व्यक्तियों का उदाहरण देकर के त्याग और बलिदान का संदेश देता है कि किस प्रकार इन लोगों ने अपनी परवाह किए बिना लोकहित के लिए कार्य किए। दधीची ने देवताओं की रक्षा के लिए अपनी हड्डियां दान कर दी थी। कर्ण ने अपना सोने का रक्षा कवच दान में दे दिया था। साथ ही जो मैंने अभी आपको रति देवी बताया तो रति देव ने क्या किया था? वो खुद भूख से व्याकुल थे, लेकिन भोजन का अंतिम थाल भी उन्होंने किसी भूखे को दे दिया था। और राजा उसीनर ने कबूतर के लिए अपना स्वमांस भी दान कर दिया था। ठीक है, तो हमारा शरीर नश्वर है, इसीलिए इससे मोह को त्याग कर दूसरों के हित चिंतन में लगा देने में ही इसकी सार्थकता है। ये कथाएं हमें संदेश देती हैं कि मनुष्य को इस नश्वर शरीर के लिए मोह का त्याग कर देना चाहिए। वास्तव में सच्चा मनुष्य वही होता है जो दूसरे मनुष्य के लिए अपना सर्वस्व न्यौछावर कर देता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, कवि ने किन पंक्तियों में यह व्यक्त किया है कि हमें गर्व रहित जीवन व्यतीत करना चाहिए? गर्व रहित जीवन कहने का अर्थ क्या है? हमें कभी भी स्वयं पर अहंकार नहीं करना चाहिए, स्वयं पर घमंड नहीं करना चाहिए। तो किन पंक्तियों में उन्होंने कहा है? देखिए वो पंक्ति है इस तरह से, रहो न भूल के कभी मतांध तुच्छ वित्त में, सनाथ जान आपको करो न गर्व चित्त में। अनाथ कौन है यहाँ त्रिलोकनाथ साथ हैं, दयालु दीन बंधु के बड़े विशाल हाथ हैं। तो इन पंक्तियों में लेखक क्या कहते हैं कि कभी भी स्वयं पर घमंड यानी अहंकार नहीं करना चाहिए और हमें कैसा जीवन व्यतीत करना चाहिए? गर्व रहित। क्योंकि संपत्ति, अगर किसी के पास अत्यधिक संपत्ति है तो उसे अपनी संपत्ति पर घमंड नहीं करना चाहिए। बतांद यानी घमंड नहीं करना चाहिए, क्योंकि आज है कल हो ना हो। कल किसी ने नहीं देखा है कि कल राजा रंक हो जाए या रंक राजा हो जाए। और इस दुनिया में अगर कोई सनाथ है तो उसे यह सोचकर घमंड नहीं करना चाहिए कि अनाथ का कोई नहीं होता। अनाथ का कौन है? भगवान होते हैं। आगे यहाँ पे स्पष्ट भी किया गया है बच्चों नीचे, ताकि आपको समझने में आसानी हो कि यदि ईश्वर ने सुख साधन, धन संपत्ति आदि दिए हैं तो हमें उन पर गर्व नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस संसार में कोई अनाथ नहीं है, ईश्वर सबके नाथ है। अगला प्रश्न है बच्चों, मनुष्य मात्र बंधु है से आप क्या समझते हैं, स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ कवि क्या कहते हैं कि मनुष्य क्या है? मात्र बंधु है। बंधु यानी भाई भाई है। उसे क्या करना चाहिए? एक दूसरे का साथ देना चाहिए, एक दूसरे का सहारा बनना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। इसका उत्तर आप इस प्रकार लिखेंगे। इस कथन का अर्थ है ईश्वर सर्वत्र व्यापक है और सभी मनुष्यों में उसका ही अंश है। संसार के सभी मनुष्य आपस में भाई भाई हैं, इसीलिए सभी को प्रेम भाव से रहना चाहिए, सभी को एक दूसरे की सहायता करनी चाहिए। कोई पराया नहीं है, सभी एक दूसरे के काम आए, यानी सभी को एक दूसरे का साथ देते हुए आगे बढ़ना चाहिए। प्रत्येक मनुष्य को निर्बल मनुष्य की पीड़ा दूर करने का प्रयास करना चाहिए, यानी कोई निस्सहाय है तो उसकी सहायता करनी चाहिए। तो इस प्रकार से इसका उत्तर लिखेंगे बच्चों। अगला प्रश्न हमारा है, कवि ने सबको एक होकर चलने की प्रेरणा क्यों दी? तो बच्चों यहाँ पे कवि सबको एक होकर के चलने की प्रेरणा क्यों देते हैं? जब हम सब साथ में चलेंगे तो हमारी क्या होगी? उन्नति होगी। हम क्या करेंगे बच्चों? उन्नति करेंगे, हमारा विकास होगा और हम आगे ही आगे बढ़ते जाएंगे, सफलता हमारे कदम चूमेंगे। तो इसीलिए कवि क्या कहते हैं, हम सभी को साथ मिलकर के चलना चाहिए। अब देखिए इसका उत्तर लिखेंगे हम कि कवि ने सबको एक होकर चलने की प्रेरणा इसलिए दी क्योंकि एकता में बल होता है। मैत्री भाव से आपस में मिलकर रहने से सभी कार्य सफल होते हैं। ऊंच नीच वे वर्ग भेद नहीं रहता। हम सभी एक पिता परमेश्वर की संतान हैं, इसीलिए सभी को प्रेम भाव से रहना चाहिए, सबकी सहायता करनी चाहिए, एक होकर चलना चाहिए, तभी क्या मिलेगा? सफलता। ठीक है, और हम हमेशा अपने जीवन में सफल होंगे। अगला प्रश्न देखिए, व्यक्ति को किस प्रकार का जीवन व्यतीत करना चाहिए, इस कविता के आधार पर लिखिए। तो इस कविता में क्या बताया गया है कि व्यक्ति को कैसा जीवन व्यतीत करना चाहिए। मनुष्य किसे कहा गया है? उसे जो स्वयं के लिए ना जी करके दूसरों के लिए जीता है, यानी वो व्यक्ति जो दयालु और परोपकारी हो। उसके बाद उन्होंने मनुष्य उसे कहा है जो दूसरों की सेवा करे, जिसमें त्याग की भावना हो। किसकी भावना हो? त्याग की भावना हो। तो ऐसे मनुष्य का उदाहरण भी दिया है उन्होंने। उन्होंने कर्ण का उदाहरण दिया, उन्होंने दधीची का उदाहरण दिया। तो इस प्रकार का उदाहरण उन्होंने हमें क्यों दिया है? ताकि हम भी उनके जैसा बन सके। उत्तर लिखेंगे, कवि कहना चाहते हैं कि हमें ऐसा जीवन व्यतीत करना चाहिए जो दूसरों के काम आए। मनुष्य को अपने स्वार्थ का त्याग करके परहित के लिए जीना चाहिए। परहित यानी दूसरों के लिए, स्वयं से पहले दूसरों के लिए करना चाहिए। जो मनुष्य सेवा, त्याग और बलिदान का जीवन जीते हैं और किसी महान कार्य की पूर्ति के लिए अपना जीवन समर्पित कर देते हैं, उसकी मृत्यु सुमृत्यु कहलाती है। यानी बच्चों, वो मर के भी जीवित रहता है। मनुष्य को ऐसा जीवन व्यतीत करना चाहिए कि लोग उसकी मृत्यु के बाद भी उसके सद्गुणों, त्याग और बलिदानों को याद रख सके। तो कुछ ऐसे लोगों के उदाहरण आप हमें कमेंट में दीजिए जिन्हें आज भी उनके सद्गुणों के लिए, त्याग के लिए और बलिदान के लिए याद किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्यता कविता के माध्यम से कवि क्या संदेश देना चाहते हैं? तो बच्चों, आप इस कविता को पढ़िए, इस कविता पर बने हुए वीडियो को देखिए। यदि आपने अभी तक नहीं देखा है तो उसे देखिए सबसे पहले। जब आप कविता को समझेंगे तो इसका आंसर आप बहुत ही आसान तरीके से अपने शब्दों में लिख सकते हैं। कविता में कवि क्या कहते हैं कि मनुष्य वही है जो स्वयं के लिए ना सोच करके दूसरों के लिए सोचता है, जो दयालु है, जो परोपकारी है, जो सबको साथ लेकर के चलता है। तो ऐसा मनुष्य क्या है? मनुष्य है। साथ ही वह यह भी कहते हैं कि वो मनुष्य पशु के समान है जो स्वयं के लिए सोचता है। जैसे पशु का उदाहरण देते हैं वो कि पशु क्या करता है, बस अपना ही पेट भरने के लिए वो हमेशा क्या रहता है, वो तत्पर रहता है। तो मनुष्य और पशु में बहुत भिन्नता है। जो मनुष्य स्वार्थी है, स्वयं के लिए सोचता है, कभी उसे क्या कहते हैं, पशु कहते हैं। कहते हैं कि वो पशु प्रवृत्ति है। मनुष्य वो है जो स्वयं से पहले दूसरों के बारे में सोचे, जो अपने साथ साथ दूसरों की उन्नति करे। तो इस प्रकार से इसका उत्तर आप लिख सकते हैं। देखिए उत्तर किस प्रकार लिखेंगे। प्रकृति के अन्य प्राणियों की तुलना में मनुष्य में चेतना शक्ति की प्रबलता होती है, यानी सोचने की क्षमता होती है उसमें। मनुष्यता कविता के माध्यम से कवि मैथिलीशरण गुप्त मानवता, प्रेम, एकता, दया, करुणा, परोपकार, सहानुभूति, सद्भावना और उदारता से परिपूर्ण जीवन जीने का संदेश देना चाहते हैं। कवि कहते हैं कि मनुष्य दूसरों के हित का ख्याल रख सकता है। इस कविता का प्रतिपाद्य यह है कि हमें मृत्यु से नहीं डरना चाहिए, क्योंकि मृत्यु क्या है, निश्चित है।
जिसने जन्म लिया है उसका मृत्यु निश्चित है, इसीलिए उसे नहीं डरना चाहिए। परोपकार के लिए अपना सर्वस्व न्यौछावर करने के लिए तत्पर रहना चाहिए। जब हम दूसरों के लिए जीते हैं तभी लोग हमें मरने के बाद भी याद रखते हैं। जैसे हम भगत सिंह को याद रखते हैं, महात्मा गांधी को याद रखते हैं, सुभाष चंद्र बोस को याद रखते हैं, तो उसी प्रकार जो लोग दूसरों के लिए जीते हैं उसे लोग मरने के बाद भी याद रखते हैं। हमें धन दौलत का कभी घमंड नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये सब क्या है? धन दौलत जो है वह क्षणिक होता है, क्षणिक सुख है। धन होने पर घमंड नहीं करना चाहिए और खुद आगे बढ़ने के साथ साथ औरों को भी आगे बढ़ने की प्रेरणा देनी चाहिए। सभी मनुष्य ईश्वर की संतान है, अतः सभी को एक होकर चलना चाहिए और परस्पर भाईचारे का व्यवहार करना चाहिए। निस्वार्थ भाव से जीना, दूसरों के काम आना और स्वयं ऊंचा उठने के साथ साथ दूसरों को भी ऊंचा उठाना ही मनुष्यता का वास्तविक अर्थ है। तो इस प्रकार से बच्चों आप प्रश्न संख्या आठ का उत्तर लिखेंगे। इसे अपने शब्दों में लिख सकते हैं जब आप कविता को अच्छे से समझेंगे। अब यहाँ देखिए, निम्नलिखित का भाव स्पष्ट करें। अब यहाँ पे आपको कविता की पंक्तियाँ दे दी गई है। कविता की इन पंक्तियों को आप ध्यान से पढ़ें और इसके भाव को स्पष्ट करें। यहाँ देखिए पंक्तियां हैं, सहानुभूति चाहिए महाविभूति है यही, वसीकृता सदैव है बनी हुई स्वयं ही, विरुद्धवाद बुद्ध का दया प्रवाह में बहा, विनीत लोक वर्ग क्या न सामने झुका रहा। अब आपको क्या करना है, इसका भाव स्पष्ट करना है। तो भाव स्पष्ट करने से पहले सबसे पहले क्या लिखेंगे बच्चों? अगर हमें भाव स्पष्ट करना है तो सबसे पहले क्या लिखेंगे? प्रसंग। मैंने आपको भाव स्पष्ट करना भी सिखाया है कि हम किसी भी पंक्ति का भाव स्पष्ट कैसे करेंगे। तो सबसे पहले हम प्रसंग लिखेंगे और प्रसंग में लिखेंगे कि प्रस्तुत पंक्तियां स्पर्श भाग दो के अध्याय चार मनुष्यता कविता से ली गई है, जिसके कवि हैं मैथिलीशरण गुप्त जी। कवि इस पंक्तियों के माध्यम से यह कहना चाहते हैं कि हमें एक दूसरे के प्रति सहानुभूति की भावना रखनी चाहिए। उसके बाद ही आप उत्तर लिखें। सबसे पहले क्या लिखेंगे? प्रसंग लिखेंगे। उसके बाद उत्तर लिखेंगे कि कवि ने एक दूसरे के प्रति सहानुभूति की भावना को उभारा है। इससे बढ़कर कोई पूंजी नहीं है, क्योंकि यही गुण मनुष्य को महान, उदार और सर्वप्रिय बनाता है। प्रेम, सहानुभूति, करुणा के भाव से मनुष्य जग को जीत सकता है। महात्मा बुद्ध के विचारों का भी विरोध हुआ था, परंतु जब बुद्ध ने अपनी करुणा, प्रेम व दया का प्रवाह किया तो उनके सामने सब नतमस्तक हो गए।
संत महात्मा हमेशा अपनी विनम्रता से मनुष्य जाति का उपकार करते हैं। जो दूसरों का उपकार करता है वही सच्चा उदार मनुष्य है। ठीक है बच्चों, तो बच्चों आज भी आप देखेंगे कि महात्मा बुद्ध को भगवान के रूप में पूजा जाता है। तो क्यों पूजा जाता है? यह उनके कर्म की वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसका भी आपको आशय स्पष्ट करना है इन पंक्तियों का। तो देखिए यहाँ पंक्तियां हैं, रहो न भूल के कभी मतांध तुच्छ वित्त में, सनाथ जान आपको करो न गर्व चित्त में। अनाथ कौन है यहाँ त्रिलोकनाथ साथ हैं, दयालु दीन बंधु के बड़े विशाल हाथ हैं। तो हमें इन पंक्तियों के भाव स्पष्ट करने हैं। भाव स्पष्ट करने से पहले हम क्या करेंगे, प्रसंग लिखेंगे। प्रसंग लिखना आपको सिखाया है। यदि आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो फटाफट उस वीडियो को देखिए, साथ ही अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। प्रसंग लिखिए, उसके बाद ही इन पंक्तियों का भाव स्पष्ट कीजिए। देखिए भाव इस प्रकार स्पष्ट करेंगे कि इन पंक्तियों का भाव है कि मनुष्य को कभी भी धन पर घमंड नहीं करना चाहिए। कुछ लोग धन प्राप्त होने पर इतराने लगते हैं, स्वयं को सुरक्षित और सनात समझने लगते हैं, परंतु उन्हें सदा सोचना चाहिए कि इस दुनिया में कोई अनाथ नहीं है, सभी पर ईश्वर की कृपा दृष्टि है। ईश्वर सभी को समान भाव से देखते हैं और सभी की सहायता करते हैं। तो हमें उस पर भरोसा रखना चाहिए। किस पर? तो ईश्वर पर। अगला प्रश्न भी भाव स्पष्ट करना ही है। पंक्ति दी गई है, चलो अभिष्ट मार्ग में सहर्ष खेलते हुए, विपत्ति विघ्न जो परे उसे ढकेलते हुए। घटे न हेल मेल हाँ बढ़े न भिन्नता कभी, अतर्क एक पंथ के सतर्क पंथ हो सभी। तो यहाँ इन पंक्तियों में कवि क्या कहते हैं कि चलो अभिष्ट मार्ग पर, यानी जो तुम्हारा इच्छित मार्ग है, जो तुमने अपनी इच्छा से चुना है, उस मार्ग पर बिना रुके चलो, चाहे कितनी भी बाधाएं तुम्हारे रास्ते में क्यों ना आए, उसे हटाते हुए आगे बढ़ो। अपने साथ साथ तुम अपने भाई बंधु को भी लेकर के चलो। तो इस प्रकार से इसका भाव स्पष्ट करेंगे। देखिए मैंने नीचे इसका उत्तर इस प्रकार लिखा है कि इन पंक्तियों का अर्थ है कि मनुष्य को अपने निर्धारित लक्ष्य की ओर बढ़ना चाहिए, बाधाओं कठिनाइयों को हंसते हुए ढकेलते हुए आगे बढ़ते रहना चाहिए, लेकिन आपसी मेलजोल को कम नहीं करना चाहिए। किसी को अलग ना समझें, सभी पंथ व संप्रदाय मिलकर सभी का हित करने की बात करें। बिना किसी तर्क के सतर्क होकर इस मार्ग पर चलना चाहिए। विश्व एकता के विचार को बनाए रखना चाहिए। तो इस प्रकार से आप भाव को स्पष्ट करें। ठीक है बच्चों, तो प्रश्न अभ्यास का ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही बच्चों, कोई प्रश्न और सुझाव हो तो उसे कमेंट में अवश्य बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना ना भूलें। साथ ही ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलें और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी प्रकार के वीडियोस आपको मिलते रहें। मिलते हैं आपसे अगले अध्याय में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।